सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पादपों में अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन। अभी तक हमने पढ़ा मनुष्यों में अपशिष्ट पदार्थ के उत्सर्जन के बारे में, यानी कि जो मनुष्य होता है वो जैसे भोजन किया तो भोजन के बाद में जो भी अपशिष्ट पदार्थ उसके हुए या फिर अपचित भोजन हुए वो उसके गुदा द्वार द्वारा बाहर निकल जाते हैं। फिर उसके बाद में उसके अंदर जो भी यूरिया की मात्रा हो गई, यूरिक अम्ल की मात्रा हो गई या अन्य विषैले तरल पदार्थ हुए तो वो उसके यूरिन यानी मूत्र मार्ग द्वारा मूत्र के माध्यम से यहाँ पर निकल जाता है। और उसके बाद में मनुष्य में जैसे कोई विषैले गैस हो गई, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गया, तो ये श्वसन की क्रिया द्वारा बाहर निकल जाते हैं। लेकिन अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि ये जो पादप होते हैं यानी जो पेड़ पौधे होते हैं, इसमें जो अपशिष्ट पदार्थ होता है ये कैसे बाहर निकलता है इसके बारे में। तो ये जो पादप में अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन होता है ये तीन रूपों में होता है, जिसमें से हमारा पहला है गैसीय अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन, दूसरा है तरल अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन और तीसरा है ठोस अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं गैसीय अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन के बारे में। दोस्तों इस गैसीय अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन को समझने के लिए सबसे पहले हम इसका एक चित्र ड्रा करेंगे। और ये रहा हमारा एक चित्र पादप का, यानी एक वृक्ष का, और इस चित्र के माध्यम से सबसे पहले इस चीज़ को समझते हैं। उसके बाद में हाँ कैसे आप इसको एग्जाम में लिखेंगे इसको भी हम बताएंगे। यहाँ पर क्या होता है कि ये जो हमारा वृक्ष होता है इसका जो गैसीय रूप में अपशिष्ट पदार्थ होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस और उसके बाद में ऑक्सीजन गैस। अब क्या होता है कि ये जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं इनमें जो पत्तियां होती हैं इनकी पत्तियों में बहुत महीन महीन छिद्र पाए जाते हैं। जैसे हमारा शरीर है, हमारे शरीर में बहुत पतली पतली महीन महीन छिद्र हैं जिसको हम जहाँ से जो पसीना निकलता है, ठीक इसी प्रकार से ये जो हमारा पेड़ पौधा होता है इसकी पत्तियों में भी बहुत महीन महीन छिद्र होते हैं और इस छिद्र को हम रंध्र बोलते हैं। और साथ में जो पेड़ पौधे होते हैं इसके जो टहनी होते हैं इसमें भी जो रंध्र होते हैं उसको हम बोलते हैं वात रंध्र, यानी कि यहाँ पर जो छिद्र होते हैं उसको हम बोलते हैं वात रंध्र। अब यहाँ पर क्या होता है कि दिन के समय की अगर हम बात करें तो ये जो हमारा वृक्ष होता है सूर्य की उपस्थिति में पत्ती क्या करती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और इस क्रिया के दौरान क्या होता है, पत्ती अपना भोजन बनाता है। और इसमें क्या होता है कि जो दिन का समय होगा जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस का खपत होता रहता है। तो दिन के समय में ये जो हमारा वृक्ष होता है, यानी कि ये जो हमारा पा, पादप होता है, ये ऑक्सीजन गैस की मात्रा को ज़्यादा उत्सर्जित करती है। ये जो रंध्र होता है इसके माध्यम से, यानी ज़्यादा यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा को यहाँ पर बाहर निकालती है। और यहीं पर रात्रि के समय की अगर हम बात करें तो रात्रि के समय सूर्य अनुपस्थित होता है और सूर्य के न होने के कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है या फिर बहुत धीमी होती है। तो इस दौरान क्या होता है कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है इसका खपत बहुत कम होता है और इसके खपत बहुत कम होने के कारण ये जो वृक्ष होते हैं वो रात्रि के समय कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा भी यहाँ पर बाहर। तो इस प्रकार से ये जो पादप होता है ये गैसीय अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करता है। अब अगर हमको इसको एग्जाम में लिखना हो तो यहाँ पर हम लिखेंगे पादपों पेड़ पौधों में गैसीय अपशिष्ट पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड गैस तथा ऑक्सीजन गैस का निष्कासन पत्तियों में उपस्थित रंध्रों तथा तनों में उपस्थित वात रंध्रों के द्वारा होता है। रात्रि में श्वसन के दौरान पादप कार्बन डाइऑक्साइड गैस ज़्यादा मात्रा में उत्सर्जित करता है क्योंकि रात्रि में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती, अतः कार्बन डाइऑक्साइड गैस का खपत कम होता है, जबकि दिन के समय पादप ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा छोड़ता है। तो इस प्रकार से आप इस गैसीय अपशिष्ट पदार्थ की उत्सर्जन में लिख देंगे। उसके बाद में अब हम अगले पॉइंट पर चलते हैं। हमारा अगला पॉइंट है तरल अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन। अब इस चीज़ को भी यहाँ पर हम सबसे पहले चित्र के माध्यम से समझेंगे, उसके बाद में कैसे लिखा जाएगा इसको भी यहाँ पर हम बताएंगे। तो ये रहा हमारा एक पादप का चित्र और इस पादप में क्या होता है, हर एक पादप में क्या होता है कि उसके अंदर दो प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं, दो प्रकार की वाहिनियाँ पाई जाती हैं। पहला होता है जाइलम और दूसरा होता है फ्लोएम। जाइलम का कार्य क्या होता है कि ये नीचे मिट्टी से जल को ले जाकर ऊपर वृक्ष के पत्तियों तक जल को पहुंचाता है। और ये जो हमारा फ्लोएम होता है, इस फ्लोएम का कार्य होता है कि जो पत्ती में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा जो भोजन बनता है वो भोजन पत्ती से लेकर नीचे जड़ तक पूरा पहुंचाता है। ये हमारा फ्लोएम। ये जो दोनों ऊतक होते हैं, ये जो दोनों वाहिनियां होती हैं, इनका यही कार्य होता है। जो जाइलम होता है वो जल को नीचे से ऊपर ले जाता है और फ्लोएम ऊपर भोजन को नीचे तक लाता है, यही कार्य होता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि अगर तरल अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन को अगर हमको पादप को जानना है तो ये जो हमारा जाइलम है, ये जाइलम क्या करता है, नीचे जो हमारे जो वृक्ष होती है वो मिट्टी में गड़ी होती है। अब मिट्टी में जो उसके जड़ होते हैं वो फैले होते हैं, यानी जो मूल रोम उसके होते हैं वो फैले होते हैं। अब इस ये जो मूल रोम है, मूल रोम जो पतले पतले यहाँ पर जड़ है उसको हम मूल रोम बोलते हैं। ये मूल रोम क्या होता है कि मिट्टी में यहाँ पर धसे होते हैं और मिट्टी में भी जो भी जल उपस्थित होता है वो जल इस मूल रोम में प्रवेश करता है। फिर उसके बाद में जाइलम के माध्यम से ऊपर पत्ती तक पहुँचता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो वृक्ष होता है जितना जल नीचे मिट्टी से ग्रहण करता है उसका वो पंचानबे परसेंट भाग यहाँ पर उत्सर्जित कर देता है, यानी कि वाष्पित कर देता है ऊपर जाकर, और केवल पाँच परसेंट जल ही वो अपने यूज में लाता है। यानी कि अगर पादप नीचे से जितना जल लिया उसमें से वो पंचानवे परसेंट ऊपर जाकर पत्ती में वो वाष्पित हो जाती है और उसके बाद में जो भी पाँच परसेंट बचते हैं उसका यूज ये करती है। अब इसमें क्या होता है कि जब पंचानवे परसेंट जल बारी बारी से ऊपर जाता रहता है और पत्ती में जो रंध्र उपस्थित होते हैं उस रंध्र के माध्यम से वहाँ पर ये बाहर निकलता रहता है, तो इसमें जो भी अपशिष्ट पदार्थ जो वृक्ष में होते हैं या पादप में होते हैं वो उस तरल में यानी कि वो उस जल में मिल जाते हैं और वो जाकर ऊपर यहाँ पर पंचानवे परसेंट जल के माध्यम से यहाँ पर बाहर निकलते रहते हैं। तो इसका उत्सर्जन यहाँ से होता रहता है। और साथ में कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो शाकीय पौधे होते हैं, उनमें क्या होता है कि ये जो जल बाहर निकलता है वो पत्तियों द्वारा बूंद बूंद के रूप में निकलता है और ये जो बूंद बूंद के रूप में जो जल निकलता है ये हमारी कहलाती है बिंदु श्रावण। अब यहाँ पर इस चीज़ को हमने समझ लिया। अब इसको कैसे लिखा जाएगा इस दोस्तों यहाँ पर हम लिखेंगे पेड़ पौधों में श्वसन के दौरान वाष्पो उत्सर्जन की क्रिया होती है जिसमें पादप के जड़ द्वारा ग्रहण किए गए जल का पंचानबे परसेंट भाग पत्तियों में रंध्रों द्वारा वाष्पित हो जाता है। लगातार जड़ द्वारा जल को ग्रहण करके पत्तियों द्वारा पंचानवे परसेंट जल को वाष्पित करने के दौरान कई अपशिष्ट पदार्थ भी पादप से बाहर चले जाते हैं। कुछ पादपों में जल पत्तियों से बूंद बूंद के रूप में बाहर निकलता है जिसे बिंदु स्रावण कहते हैं। यह मुख्यतया शाकीय पादपों में होता है। तरल रूप में कई पादप अपशिष्ट पदार्थों को गोंद के रूप में भी बाहर निकालते हैं। तो ये हमारा हो गया तरल अपशिष्ट पदा उत्सर्जी पदार्थों का उत्सर्जन। अब उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं ठोस अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन के बारे में। दोस्तों इस चीज़ को भी यहाँ पर समझते हैं। दोस्तों क्या होता है कि जैसे ये हमारा वृक्ष होता है, वृक्ष में जो छाल होते हैं, वृक्ष के जो तने होते हैं, जो छाल होते हैं, उसमें उसके रूप में ये जो ठोस अपशिष्ट पदार्थ होता है ये बाहर निकलता है इस पादप से। साथ में समय समय पत्तियाँ टूटती रहती हैं, टहनियाँ भी सूखती टूटती रहती थी और यहाँ से भी जो ठोस रूप में जो भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वो निकलते रहते हैं। और साथ में ये जो हमारा पादप होता है इसमें जो ऊतक होते हैं वो कुछ जो ठोस पदार्थ होते हैं उसका उत्सर्जन भी यहाँ पर कर लेते हैं। तो इस प्रकार से ठोस रूप में जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वो पादप से उत्सर्जित हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी अगर हमको लिखना हो तो यहाँ पर लिखें, पादपों के पत्तियों तथा तनों के छालों के रूप में भी कुछ अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकलते हैं तथा कुछ ठोस अपशिष्ट पदार्थों को पादप अपने ऊतकों में भी संचित कर लेता है। तो इस प्रकार से इस ठोस अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन में इस चीज़ को हम लिख देंगे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं पौधों के अपशिष्ट पदार्थों के उपयोग के बारे में, यानी कि जो पौधे होते हैं ये जितने भी अपशिष्ट पदार्थ को उत्सर्जित करते हैं तो उसका उपयोग हम क्या करते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम पहले उपयोग के बारे में बात करें तो हमारा पहला महत्वपूर्ण उपयोग है पादप द्वारा ऑक्सीजन का उत्सर्जन किया जाता है, जिसका उपयोग प्राणी श्वसन की क्रिया में कर कर जीवित रहता है। तो ये हमारा हो गया पहला और महत्वपूर्ण उपयोग। उसके बाद में दूसरे उपयोग पर हम बात करते हैं। दूसरा उपयोग हमारा है पादपों द्वारा गोंद का स्रावण होता है, जो कि खाने में या उद्योगों में उपयोग किया जाता है। तो ये हमारा हो गया दूसरा उपयोग। अब हम चलते हैं तीसरे उपयोग के बारे में जानते हैं। तीसरा उपयोग है रबर पादप द्वारा प्राप्त रबर का उपयोग गुब्बारे, टायर, दस्तानों आदि के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ये हमारा हो गया तीसरा उपयोग। अब अगर हम चौथे उपयोग के बारे में बात करें तो यहाँ पर हम लिखेंगे पादप द्वारा तेल उत्सर्जित किया जाता है, जैसे चंदन का तेल, जैतून का तेल, यूकेलिप्टस का तेल आदि का उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते रहते हैं। तो ये हमारे कुछ उपयोग हो गए उस उत्सर्जी पदार्थ का, जो हमारा ये जो पादप होता है ये उत्सर्जित करता है, यानी कि वो अपशिष्ट पदार्थ जो पादप उत्सर्जित करता है उसका उपयोग हम क्या करते हैं, ये हो गए। तो दोस्तों ये रहा हमारा आज का वीडियो पादपों में अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।